अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे chicken barra और इसके साथ इसकी एक ज़बरदस्त सी ग्रेवी भी बनाएंगे। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल आपका बर्रा बनकर तैयार होगा और इसके साथ जो ग्रेवी है शायद ही आपने किसी रेस्टोरेंट में खाई होगी। बहुत ही टेस्टी ग्रेवी बनकर तैयार होती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
तो इसको बनाने के लिए एक किलोग्राम मैंने chicken लिया हुआ है। chicken के मैंने आठ पीस कटवाए हैं, यानी कि मैंने बड़े पीस कटवा लिए हैं। आपके पास नॉर्मल पीसेस भी हैं तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और क्योंकि ये बड़े पीसेस हैं तो जो बड़े पीसेस हैं उसमें गहरे गहरे कट्स लगा लीजिएगा, जिससे कि जो मैरिनेशन का मसाला है वो अंदर तक अच्छी तरह से चला जाए। और पाँच सात मिनट के लिए chicken को आप छन्नी के ऊपर रख दीजिएगा, एक्स्ट्रा पानी निकल जाता है इससे। अब यहाँ पर मैंने एक मुट्ठी के करीब हरा धनिया लिया हुआ है और चार से पाँच हरी मिर्च ली हुई है। हरी मिर्च की क्वांटिटी अपने टेस्ट के हिसाब से आप बढ़ा भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं। हमें इसको एक मिक्सी के जार में डालना है, थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक पेस्ट तैयार कर लेना है। और इस तरह से हरे धनिया और हरी मिर्च का हमने एक पेस्ट तैयार कर लिया है। इसको अभी रख देते हैं एक साइड में। अब एक मीडियम साइज़ की प्याज को गोल्डन फ्राई कर लेंगे और इसको भी हमें मिक्सी के जार में डालना है। इसमें भी एक से दो टेबल स्पून पानी डालकर इसका भी हमें एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लेना है। तो इस तरह आप देख सकते हैं प्याज का भी मैंने एक पेस्ट तैयार कर लिया है। इसको भी अभी रख देते हैं एक साइड में। अब हमें एक मैरिनेट तैयार करना है। एक बोल लेना है और इसमें आधा कप गाढ़ा दही डालेंगे। खट्टा दही है ये, बहुत खट्टा भी नहीं है, नॉर्मल खट्टा है। अब इसमें कुछ मसाले डाल देंगे। तो मसालों में इसमें जाए तो एक टीस्पून के करीब या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देंगे। साथ में जाएगा garam masala का पाउडर एक टीस्पून, लाल मिर्च का पाउडर एक टीस्पून और Kashmiri लाल मिर्च का पाउडर एक टीस्पून। ये ऑप्शनल है, कलर के लिए है बस। और इसी के साथ इसमें जाएगा chat masala का पाउडर दो टीस्पून, साथ में डालेंगे काली मिर्च का पाउडर एक टीस्पून। दो से तीन पिंच इसमें रेड ऑरेंज food color डाल देंगे। ये भी ऑप्शनल है लेकिन कलर अच्छा आएगा chicken barra का इससे। एक टेबल स्पून नींबू का रस डालेंगे और एक टेबल स्पून के करीब अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे, थोड़ा सा भर कर डालिएगा। अब इसमें जाएगा वो मसाला जो हमने पीस कर रखा हुआ था, हरी मिर्च और हरे धनिए का, तो दो टेबल स्पून के करीब इसमें डाल देंगे इस तरह से। और इसी के साथ हमने जो प्याज पीसी है वो पूरी प्याज हम इसमें डाल देंगे। और इस तरह से इन सभी Ingredients को हमें बहुत अच्छी तरह से मिला देना है। इस तरह से हमारा एक बहुत ही मज़ेदार चटखारेदार सा chicken barra का मैरिनेट बनकर तैयार है। अब हमें इसमें chicken के सारे पीसेस डाल देने हैं और ये जो मसाला है chicken के हर पीस पर बहुत अच्छी तरह से कोट कर लेना है, तो इसे बहुत अच्छी तरह से मिला देंगे। तो इस तरह से chicken पर मसाला अच्छी तरह से हमने कोट कर लिया है। अब हमें इसको मैरिनेशन के लिए रखना है, तो कम से कम दो घंटे के लिए आप इसको मैरिनेट कर लें। और अगर आपके पास टाइम ज़्यादा है तो ओवरनाइट भी मैरिनेट कर सकते हैं या फिर चार पाँच घंटे भी कर सकते हैं। ज़्यादा टाइम के लिए मैरिनेट करें तो फिर फ्रिज में रख दीजिएगा, बाहर मत छोड़िएगा।
तो चलिए अब इसको पकाना शुरू करते हैं। एक पैन में एक से दो टेबल स्पून तेल गरम कर लेंगे और साथ में एक टेबल स्पून के करीब butter यानी कि मक्खन भी डाल देंगे। सॉल्टेड butter यूज़ कर रही हूँ मैं, लेकिन butter नहीं यूज़ करना चाहते हैं आप तो इसके भी कर सकते हैं। और अब हमें इसमें chicken के एक एक पीस को उठाना है और इसमें डालना है। एक साथ पूरा chicken इसमें नहीं पलटेंगे क्योंकि बाउल के अंदर जो मैरिनेट है वो हमें बचा कर रखना है, उसका इस्तेमाल हम ग्रेवी में करेंगे। तो एक एक पीस को उठाते जाएंगे और इसमें डालते जाएंगे। और ये जो मैरिनेट बचेगा, जितना ही मैरिनेट आपके बाउल में बच रहा है थोड़ा या कम, इसको संभाल कर रख दीजिएगा साइड में, बाद में यूज़ करेंगे। अब एक बार chicken को ऊपर नीचे कर देंगे। डेढ़ से दो मिनट मैंने इस chicken को पका लिया है, ऊपर नीचे कर दिए इसकी साइड्स। अब हम इसको ढककर पकाएंगे। हमें लो फ्लेम पर इसको पकाना है तकरीबन 20 से 25 मिनट के लिए। बीच बीच में हम इसकी साइड्स को टर्न करते रहेंगे और ये भी चेक कर लीजिएगा कि इसका पानी सूख नहीं गया हो। अक्सर ऐसा होता है पानी सूख जाता है, वैसे chicken भी अपना पानी छोड़ेगा और दही भी अपना पानी छोड़ेगा, तो पानी डालने की ज़रूरत तो नहीं होती है। बाय the way आपको ऐसा लगता है ये ड्राई हो रहा है, इसके अंदर पानी डालने की ज़रूरत है, तो एक से दो चम्मच आप इसके बॉटम में पानी डाल दीजिएगा। chicken के ऊपर से पानी मत डालिएगा, सिंपली बॉटम की तरफ आप डाल दीजिएगा, जिससे कि भाप बनेगी और वो भाप आपके chicken को गलाने में हेल्पफुल रहेगी। तो यहाँ पर chicken को लो फ्लेम पर मैंने 18 से 20 मिनट पकाया है। 90 परसेंट तक chicken पक चुका है। थोड़ा सा पानी है तो थोड़ी सी गुंजाइश रखेंगे, पानी के साथ भी हमारा chicken पक जाएगा। हाई फ्लेम करके हमें ये पानी ड्राई कर देना है। chicken को ओवर कुक नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा, वरना फिर chicken barra नहीं बनेगा, आपका chicken कीमा बन जाएगा। तो अभी तो हम गैस की फ्लेम को हाई करके सारा एक्सेस पानी ड्राई कर लेते हैं। और इस तरह से आप देख सकते हैं पानी सारा ड्राई हो चुका है और chicken barra के पीसेस हमारे बनकर तैयार हैं। इस पॉइंट पर थोड़ा सा ग्रिल करके आप इसको ऐसे ही सर्व कर सकते हैं एज अ स्टार्टर, या फिर आपको as a main course serve करना है तो इसके लिए ग्रेवी बना सकते हैं। ग्रेवी बनाने की पूरी रेसिपी अभी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। Chickenbarra के पीसेस को तंदूरी टेस्ट देने के लिए, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल टेस्ट देने के लिए हमें इसको गैस के ऊपर ग्रिल कर लेना है। और ये जो आपके पैन के अंदर थोड़ा बहुत मसाला बच जाएगा तो इसको भी आपको ग्रेवी में ही यूज़ कर लेना है, कुछ भी वेस्ट नहीं करना है। बस ये ध्यान रखिएगा ये मसाला जले नहीं। अब हमें इसको ग्रिल कर लेना है। बहुत ज़बरदस्त टेस्ट आ जाता है जब हम इसको ग्रिल कर लेते हैं। आप चाहें तो अवन के अंदर भी ये प्रोसेस कर सकते हैं। बहुत से लोगों के पास इस तरह का गैस बर्नर नहीं होता है, तो वो चाहें तो इसको कोयले से स्मोक दे सकते हैं, या फिर फिर ये स्टेप जो है स्किप भी कर सकते हैं अगर नहीं है तो। chicken पीसेस को ग्रिल करते टाइम थोड़ा सा इसमें butter या फिर oil आप लगा लें, टेस्ट और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। तो इस तरह आप देख सकते हैं एक अच्छा सा कलर आ चुका है हमारे chicken पीसेस पर और हमारा बहुत ही ज़बरदस्त chicken barra एकदम रेडी है सर्व करने के लिए। आप इसको ऐसे ही सर्व कर लें, बहुत मज़े का लगता है। लेकिन हम ग्रेवी के साथ सर्व करने जा रहे हैं इसको, तो चलिए ग्रेवी बना लेते हैं। दो टेबल स्पून तेल लेंगे और इसमें एक टेबल स्पून के करीब butter डाल देंगे। और अब हमारा जो बोल के अंदर मैरिनेट बचा हुआ था वो हमें इसमें डाल देना है। और हाई फ्लेम पर पहले हमें इस मैरिनेट को अच्छी तरह से भून लेना है ताकि इसमें किसी भी तरह की कोई स्मेल ना रह जाए।
थोड़ा सा पानी डालकर इसको भूनेंगे जिससे कि हमारा मैरिनेट जलेगा नहीं। तो दो से तीन मिनट हाई फ्लेम पर मैंने इसको भून लिया है। अब हमें डालनी है इसके अंदर fresh cream. तो एक पैकेट में fresh cream का इस्तेमाल कर रही हूँ जो कि है एक कप। मैं अमूल की fresh cream का इस्तेमाल कर रही हूँ यहाँ पर। आप अपनी पसंद की कोई भी ब्रांड की fresh cream का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हमें डालना है इसमें हरे धनिए और हरी मिर्च का पेस्ट जो हमने शुरू में पीसा था, थोड़ा सा हमने चिकन में डाल दिया, थोड़ा सा हम यहाँ पर डालेंगे। वन बाय फोर टी स्पून के करीब नमक भी डाल देंगे और चाट मसाले का पाउडर डाल देंगे एक टीस्पून। अब हमें यहाँ पर क्रीम को भी पका लेना है, तो गैस की फ्लेम को हाई करके एक से डेढ़ मिनट के लिए ग्रेवी को पका लेंगे। इसमें एक उबाल आने का वेट कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको इसी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करना है क्योंकि ये थोड़ी सी गाढ़ी है, तो हम डालेंगे इसके अंदर दूध या फिर पानी भी डाल सकते हैं। तो मैं अभी वन बाय फोर कप दूध डाल रही हूँ, लेकिन आपको और पतली ग्रेवी चाहिए है, थोड़ी सी और लिक्विडी चाहिए, तो आधे से पौन कप आप इसमें दूध डाल सकते हैं या फिर पानी डाल सकते हैं। और हाई फ्लेम पर फिर से इसमें उबाल आने देंगे जिससे कि दूध या फिर पानी आप यूज़ कर रहे हैं वो अच्छी तरह से पक जाए। और जब हमारी ग्रेवी इस तरह से पक जाएगी, हमें इसमें चिकन के पीसेस ऐड कर देने हैं। थोड़े से मैंने इसमें हरे धनिया के पत्ते भी डाल दिए हैं और अब डाल देते हैं इसके अंदर चिकन के पीसेस। और अब हमें गैस की फ्लेम को बंद कर देना है क्योंकि अब हमें ग्रेवी को पकाना नहीं है। जिस टाइम आप चिकन ऐड करें गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दें और सिंपली चिकन इसमें डालें और अच्छी तरह से इसको मिला दें और इस तरह से आपकी ग्रेवी सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। बहुत ही ज़बरदस्त हमारा chicken barra gravy के साथ बनकर तैयार है। बहुत ही सिल्की स्मूथ सी ग्रेवी है, बहुत स्पाइसी नहीं होती है, बहुत ही टेस्टी लगती है, चाहे बच्चे हों या बड़े, हर कोई इसको बहुत शौक़ से खाता है।
तो चलिए ये डिलीशियस सी ग्रेवी के साथ हम बर्रा सर्व कर लेते हैं। लग रहा है ना देखने से बहुत ही डिलीशियस, जितना देखने में ये टेम्पटिंग है ना, खाने में ये उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ही टेस्टी बनता है। सर्व करते टाइम ऊपर से थोड़ा सा आप butter इसमें और डाल सकते हैं, सॉल्टेड butter, जिससे कि टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। रोटी, नान, कुलचे या फिर पराठे के साथ सर्व करिए, मज़ा आ जाएगा आपको खाने के बाद। और इतना टेस्टी बनता है कि आपको और आपके फैमिली मेम्बर्स को नहीं यकीन होगा कि ये आपने बनाया है। बिल्कुल बाहर जैसा, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल है, या फिर ये बोलें उससे भी कहीं ज़्यादा बेटर है। बहुत मज़े का बना है। ट्राई ज़रूर करें और अपनी फ़ीडबैक्स मुझको ज़रूर दें और प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझको ज़रूर बताएं आप कौन से मुल्क से, कौन से शहर से मुझको देख रहे हैं। मुझे बहुत खुशी मिलती है आपके बारे में जानकर। ट्राई कीजिएगा, फ़ीडबैक्स मुझको ज़रूर दीजिएगा। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा जिससे कि हर कोई इतनी ज़बरदस्त डिश खुद से अपने घर पर बना सके। और बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। अल्लाह हाफ़िज़।